उस आदमी की ऐसी हंसी देखकर विवान ने और जोर से अपने पैर को उसकी छाती में दबाया। मैंने पूछा, कौन है तू, तुझे किसने भेजा है? वो आदमी लखाड़ाते हुए बोला, मैं कौन हूँ ये जानकर क्या करोगे, और मैं अगर मर भी जाऊँ तो मुझे उसकी कोई परवाह नहीं है, मैं खुशी खुशी तुम्हारे हाथों से मरने के लिए तैयार हूँ। अच्छा तो तुझे इतना ज़्यादा शौक है माँ मेरे हाथ से मरने का, तो फिर ठीक है मर तू। इतना बोल विवान अपनी बंदूक की छः की छः गोलियां उस आदमी के भेजे में उतार दी। उसे ऐसे आदमी बिल्कुल पसंद नहीं थे जो उसके सामने ना झुके, और वही गलती अभी उस आदमी ने की थी। उस आदमी को विवान मौत के घाट उतार कर तरंग को इशारा करता है और खुद वहां से निकल जाता है। अभी विवान का चेहरा गुस्से से लाल होकर फटा जा रहा था। वो अपनी कार में बैठा और निकल गया। उसके पीछे उसके बॉडीगार्ड्स भी निकल पड़े। इधर तरंग जो हैरान था क्योंकि विवान ने बिना इस आदमी के बारे में कुछ जाने उसे नर्कलोक की यात्रा करा दी थी। विवान एक नज़र उस आदमी की लाश जो अभी कुछ देर बाद लाश बन चुकी थी, उसने कहा, ये भाई को क्या हो गया है, अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये आया कहाँ से था और क्यों आया था। फिर वो थोड़ा सोचते हुए बोला, खैर अभी इसे साफ करवाता हूँ, उसके बाद अब भाई से इसके बारे में बात करूँगा। इतना बोल तरंग अपने दो बॉडी गार्ड्स से बोला, इसे कहीं नाली वाली में गाड़ दो या फिर कहीं जंगल में फेंक दो, इससे बेचरे जानवर लोगों का भी कुछ भला हो जाएगा और यहाँ एक भी महक नहीं होना चाहिए। जी बॉस, बॉडी गार्ड्स ने कहा और अपने काम में लग गए। इधर रूहानी और तन्वी दोनों अभी एक साथ रूहानी के केबिन में थी। वो काफ़ी परेशान लग रही थी। तन्वी जो बस कब से पूरे केबिन का चक्कर लगाए जा रही थी, वही रूहानी जो कब से अपने गाल में अपना हाथ देकर बैठे बैठे कुछ सोच रही थी। तन्वी ने अचानक से कहा, यार रूही, आखिर ये अमेरिका का बिजनेस टाइकून विक्टर चेल्स हमारे साथ क्यों डील करना चाहता, तुम्हें कोई आइडिया है? तन्वी की बात सुन रूहानी अपने दिमाग में 80 किलो का लोड लेकर सोचने लगी तो उसके जहन में उस रात वाली पार्टी आई जब आज से पाँच महीने पहले विवान और मिस्टर चेल्स में एक एग्रीमेंट साइन किया था। उसके कान में ये आवाज़ गूंजने लगी जो विवान ने मिस्टर चेल्स से कहा था, अब ये हुकूमत मेरे हाथ में होगी। मिस्टर चेल्स के कहे गए शब्द देख लेंगे कौन किंग है और कौन गिदा है। रूहानी इन सभी बातों को ध्यान में रखकर और अपने दिमाग में सोच सोचकर अचानक से बोल पड़ी, वंस अगेन, कहीं ये सब हमें फंसाने की चाल तो नहीं है? क्योंकि उस रात पार्टी की रात याद करो जब विवान और मिस्टर चेल्स के बीच वो एग्रीमेंट साइन हुआ था तो विवान ने उससे क्या कहा था कि अब ये हुकूमत मेरे हाथ में होगी। तन्वी भी बेहद जोर जोर से अपने दिमाग में लोड लेने लगी। उसे भी कुछ कुछ याद आया तो वह बोल पड़ी, yes yes you are right, मुझे भी लगता है कि ये ज़रूर उनकी कोई चाल है। हम तो हमारी भलाई इसी में है कि हम इस डील को एक्सेप्ट ना करें, रूहानी थोड़ा सोचते हुए बोली।
जिसकी बात पर तन्वी भी बोली, हम सही कहा, वैसे कावेरी ओबरोई के बारे में भी कुछ पता नहीं चल रहा है, हम कैसे क्या करेंगे, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, तन्वी ने उदास होते हुए कहा। हम अब हमें तो हमारी काबिलियत पर ही शक हो रहा है कि हम बस एक औरत के बारे में नहीं कुछ जा पा रहे हैं, उसके बारे में ना हम कुछ पता लगा पा रहे हैं। फिर एक बार और रूहानी झझुला कर बोली, अरे यार आखिर ये कावेरी ओबरोई है कौन? रूहानी के साथ साथ तन्वी को भी बेहद गुस्सा आ रहा था, लेकिन अब वो करती भी तो करती क्या। ऐसे ही शाम हो गई। आज इत्तेफाक से विवान, रूहानी, तन्वी और तरंग एक साथ घर पहुंचे थे, लेकिन घर पहुंचते ही उनकी आंखें हैरानी के मारे बड़ी हो उठी। चारों एक कभी एक दूसरे की तरफ देखते तो कभी ओबरोई विला की तरफ देखते। तन्वी तरंग की तरफ अपने कदम बढ़ाते हुए बोली, ये सब क्या है, पूरा घर इतना ज़्यादा सजा हुआ क्यों है? तरंग की भी आंखें हैरानी से बड़ी थी, उसने भी ना समझी वाले लहजे में बोला, पता नहीं। इधर रूहानी विवान के पास आई और उसका हाथ अपने हाथ में थामते हुए प्यार से बोली, तुमने किया है ये सब? अगर हाँ तो बहुत खूबसूरत है। इतना बोल रूहानी अपनी बड़ी बड़ी आंखों से विवान की तरफ प्यार भरी नजरों के साथ देखती रही। पूरा ओबरोई विला फूल पत्तियों और लाइटों से इस तरह सजाया हुआ था जैसे मानो आज ही यहाँ किसी की शादी है। आज ओबरोई विला बाहर से दिखने में इंसानों से ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। वही विवान जिसे रूहानी के सवालात ने हिला दिया था, वो सोच में था कि अब वो भी जवाब दे तो क्या दे, क्योंकि ये सारी सजावट विवान ने भी नहीं कराई थी। उसने एक नज़र रूहानी की आंखों में देखा, फिर बोला, मैंने नहीं कराया है ये सब, चलो अंदर चलकर देखते हैं। इतना बोल विवान अपने कदम आगे बढ़ा दिया, जिससे पहले रूहानी उससे कुछ पूछ पाती या उससे कुछ सवाल कर पाती, रूहानी भी बिना कुछ कहे उसके पीछे पीछे आ गई। वही तन्वी और तरंग भी आए। चारों जैसे ही घर ले अंदर दाखिल हुए, लाइट चली गई, पूरा घर अंधेरा हो रखा था, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा फैला था। विवान को ये देखकर कर बेहद गुस्सा आया, दादी बिना लाइट क्यों नहीं ऑन है? विवान के सवाल का कोई रिप्लाई नहीं आया तो उसने अपना फ़ोन का फ्लैशलाइट ऑन कर लिया और फिर सीढ़ियों की तरफ रूहानी का हाथ थामे बढ़ने लगा। वहीं तरंग ने भी अपने फ़ोन का फ्लैशलाइट ऑन किया, फिर तन्वी का हाथ पकड़कर उसे उसके कमरे में ले जाने के लिए बढ़ गया। पहले उसने तन्वी को उसके कमरे में छोड़ा और फिर खुद अपने कमरे में आ गया। इधर रूहानी और विवान भी जैसे जी अपने कमरे में आए वैसे ही लाइट आ गई। ये देखकर रूहानी को कुछ तो गड़बड़ लगा। उसने खुद में ही बड़बड़ाते हुए कहा, कुछ तो गड़बड़ जरूर है, हमें देखना चाहिए, लेकिन पहले हम फ्रेश हो जाते हैं। रूहानी फ्रेश होने का सोचकर जैसे ही वॉशरूम की तरफ बने को हुई तो उसे बेड में कुछ रखा हुआ नजर आया तो वो विवान की तरफ देखते हुए बोली, ये क्या है?
विवान की भी नज़र बेड पर गई तो उसने कहा, पता नहीं, खुद ही देख लो क्या है तुमने रखा है। रूहानी ने अपनी आंखों को फैलाते हुए बोली, नहीं यार मैं क्यों रखूंगा। विवान ने रूहानी का घूरते हुए कहा तो रूहानी बिना कुछ बोले बेड में रखा बैग उठा लिया। उस बैग के नीचे एक लेटर भी था। रूहानी उस लेटर को खोलकर जोर जोर से पढ़ने लगी ताकि विवान भी सुन पाए। मेरी प्यारे भाई एंड स्वीट भाभी, हम चाहते हैं कि अभी रात के डिनर में आप दोनों ये ड्रेस जिसे अभी आपने बेड से उठाया है उसे पहने, प्लीज़ प्लीज़। रूहानी को एक बार फिर ये लेटर पढ़कर हैरानी हुई क्योंकि ऐसा आज पहली बार हुआ था। वो इस बार विवान से बोली, तुम्हें नहीं लगता है कुछ तो गड़बड़ है, वरना ऐसा तो आज से पहले कभी नहीं हुआ था। रूहानी की बात पर विवान एक टक रूहानी को देखता है जिसके चेहरे पर मासूमियत साफ झलक रही थी। वो उसे देखते हुए बिना किसी भाव के बोला, ऐसा भी तो हो सकता है कि शायद विना चाहती हो कि आज डिनर में सभी उसके पसंद के कपड़े पहनकर तैयार जो, खैर जो भी है देखो कैसी ड्रेस है, वैसे भी भाई विना का आदेश है, मानाना तू पड़ेगा ही। विवान की बात सुन रूहानी हल्का सा मुस्कुराए और फिर उसने कोई रिएक्शन नहीं जताया। उसने बैंक खोलपा और ड्रेस निकाल ली। इसमें दो ड्रेस थी, एक विवान की और एक रूहानी की। रूहानी ने पहले अपनी ड्रेस का देखा जो एक लाइट ब्लू कलर में पैटर्न साड़ी थी। रूहानी ने जैसे ही उस साड़ी को देखा उसकी आंखें चमक उठी। साड़ी बहुत खूबसूरत थी। उसने कहा, सो ब्यूटीफुल। फिर उसने विवान की ड्रेस देखी जो एक लाइट ब्लू है कलर की थ्री पीस थी। उसने उस थ्री पीस को विवान की हाथ में थमाते हुए कहा, ये लो तुम्हारी ड्रेस, हम तो चले फ्रेश होकर अभी रेडी होने, हमसे इंतजार नहीं हो रहा है। इतना बोल रूहानी सीधे बाथरूम की तरफ बढ़ गई। वही ऐसी छोटी छोटी बातों में रूहानी की इतनी खुशी देखकर मुस्कुरा उठता है और वो भी फ्रेश होने चला जाता है। इधर तन्वी और तरंग के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। तन्वी के लिए वहाँ महरूम साड़ी थी और लेटर में लिखा था, डियर टिन्नू प्लीज़ आज डिनर के वक्त ये ड्रेस पहनकर डिनिंग एरिया में आना। तन्वी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन वो साड़ी लेकर चेंज करने चली गई। इधर तरंग भी जब रूम में आया तो उसे भी वहाँ बेड में एक महरून थ्री पीस मिला जिस पर लेटर लगा था, डियर तरु भैया प्लीज़ आज डिनर करने यही ड्रेस पहनकर आना प्लीज़ प्लीज़। तरंग को भी कुछ समझ नहीं आया, वो भी उसी थ्री पीस को चेंज करने चला गया। इधर कुछ ही देर में विवान रेडी हो गया। वो अभी मीरा के सामने खड़ा होकर अपने हाथ में वॉच पहन रहा था, तभी उसकी निगाहें चेंजिंग रूम से बाहर आ रही रूहानी पर टिक सी गई। विवान रूहानी को मिरर से देख रहा था। विवान एक झटके में पीछे पलटा और रूहानी की तरफ अपने कदम बढ़ाने लगा। You're looking so beautiful baby doll कहते हुए विवान रूहानी के एकदम करीब आकर खड़ा हो गया। रूहानी उस लाइट ब्लू पैटर्न साड़ी में भी किसी हूर की परी से कम नहीं लग रही थी। हालांकि उसने ज़्यादा मेकअप नहीं किया था। उसने मेकअप के नाम पर अपने होठों पर बस पिंक लाइट कलर की लिपस्टिक लगाई थी।
रूहानी ने उस ब्लू पैटर्न साड़ी पर एक डायमंड का सेट पहना था, बाएं हाथ में फास्ट ट्रैक की वॉच और उसने अपने बालों को खुला ही छोड़ दिया था। आज रूहानी दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रही थी। वही विवान रूहानी के और नज़दीक आकर एकदम से रूहानी की आंखों में झांकने लगा। वही रूहानी ने भी जब एक नज़र विवान पर डाली तो जैसे उसकी जान हलक में ही आ गई। उसकी धड़कनें किसी बुलेट ट्रेन की रफ्तार में चलने लगी। विवान का मैस्कुलर बॉडी, अट्रैक्टिव लुक, आहे आज तो रूहानी उस पर मर ही जाने वाली थी। वही उसने जब विवान की नीली गहरी आंखों में अपनी नज़र डाली तो उसमें एकदम से खो गई। विवान की नीली गहरी आंखें समुंदर से भी गहरी थी, जिसे अगर एक बार कोई देख ले तो वही अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठे। उन दोनों के बीच एक इंच का फासला ठंडी फिजाए। ना जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए ना, ना जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए ना। टू बीटीए क्या हुआ? आँखों के दरमियाँ के लगने का खुशबू से बैठा ये जानतरे हाई ख्यालों में कत्ती राटेनी सुबह। I need is your love, all I need is your love पर भी लटू कभी बात आंखों पे लिख के चाहे तुझको हाय और ये कुछ भी चाहे ना, हाँ द द दिल में अपने थोड़ी जगह ना, जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए। Audio by Sakil J X zero seven. ना जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए ना, ना जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए ना। टू बीटीए क्या हुआ? आँखों के दरमियाँ के लगने का खुशबू से बैठा ये जानतरे हाई ख्यालों में कत्ती राटेनी सुबह। I need is your love, all I need is your love पर भी लटू कभी बात आंखों पे लिख के चाहे तुझको हाय और ये कुछ भी चाहे ना, हाँ द द दिल में अपने थोड़ी जगह ना, जाने कैसी बेचैन है जो दिल कह पाए ना, ना जाने कौन ये एक पल बिन तेरे रपाए ना। ये गाना असल में तो नहीं बज रहा था पर पर हाँ इस गाने की तरह दोनों के दिल का तार जरूर एक दूसरे के लिए यही बयां कर रही थी। विवान ने रूहानी की तरफ अपना हाथ बढ़ाते हुए कहा, चले। विवान की आवाज़ सुन रूहानी की तंद्रा टूटी जो कब सा बस विवान की आंखों में देखने में खोई हुई है। उसने भी मुस्कराते हुए विवान के हाथ में अपना हाथ रख दिया, फिर धीरे से बोली, यस। दोनों एक दूसरे का यूं हाथ थामे नीचे लिविंग में आने को हुए कि विवान की नज़र रूहानी के गोरे पीठ पर गई। उसने झट से रूहानी को उल्टा दीवार के बल कर दिया। विवान की इस हरकत से रूहानी हैरान थी। वही विवान धीरे से रूहानी के बाल जो पीछे पीठ पर लटक रहे थे उन्हें आगे कर दिया और फिर रूहानी के ब्लाउज की चेन लगाने की कोशिश करने लगा।
रूहानी अभी तक समझ नहीं पाई थी कि आखिर विवान कर क्या रहा है, लेकिन विवान की छुवन का एहसास पाते ही उसका दिल बेहद तेजी से धकने लगा। उसने अपनी आंखें बंद कर ली। वही विवान रूहानी के ब्लाउज की चेन लगाकर घिरे से रूहानी को पीछे से ही अपनी बाहों में भरते हुए बोला, तुम्हारी ब्लाउज की चेन खुली थी। ये सुन रूहानी चौकी और एक झटके में आगे मुड़ते हुए बोली, क्या पता नहीं, पर मैंने लगा दिया है, विवान ने ठंडे स्वर में कहा। इधर तन्वी और तरंग लिविंग एरिया में आए तो हैरानी से उनकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई, क्योंकि वहां लिविंग एरिया में पूरी तरह से अंधेरा छाया था। तन्वी को थोड़ा डर भी लग रहा था, इसीलिए उसने कसकर तरंग का हाथ पकड़ लिया। ये यहाँ इतना अंधेरा क्यों है? तरंग ने भी तन्वी के पिठ को थपथपाते हुए बोला, वो लगता है आज लाइट खराब है, मैं देखता हूँ। इतना बोल जैसे ही तरंग जाने को हुआ तो वहाँ रूहानी और विवान भी आ गए। वो दोनों भी हॉल को इतना अंधेरा देखकर थोड़ा सा अजीब लगा। रूहानी ने कसकर विवान का हाथ जकड़ रखा था, तभी अचानक से पूरा हॉल लाइटों से जगमगा उठा। लाइट्स तो जगमगा ही रहे थे, साथ ही रूहानी, विवान और तरंग तन्वी की आंखें हैरानी के मारे चमक रही थी। पूरा लिविंग एरिया फूलों और लाइटों से जगमगा रहा था। हर तरफ फूल की लड़ियां लटक रही थी। बीच में एक स्टेज सजाया गया था। सभी इधर उधर देख रहे थे, पर उन्हें वहां घर का कोई भी सदस्य नजर नहीं आ रहा था। तभी वहां किसी का आवाज गुंजी, लो भैया भाभी एंड तन्वी दी और तरंग भाई, हैरानी हुई ना ये सब देखकर? हमें भी हैरानी हुई आप सब की खूबसूरती देखकर, सच में बहुत खूबसूरत लग रहे हो आप लोग। अरे भाई, हम आप सबको यहाँ क्यों बुलाए हैं ये आप हमसे नहीं पूछेंगे? वो आवाज़ विना की थी। सभी इधर उधर देख रहे थे कि आखिर विना बोल तो बोल किधर से रही है। किसी ने कोई जवाब नहीं दिया तो फिर से विना की आवाज़ आई, अरे पूछो ना। इस बार विना की आवाज़ सुनकर रूहानी उससे पूछ पड़ी, क्यों? रूहानी की बात पर विना खुशी से फुले ना समा रही थी, लेकिन वो अपनी खुशी को जाहिर करते हुए बोली, ये हुई ना बात, वैसे आज डेट कौन सी है, आप सबको कुछ याद है? इस बार भी रूहानी ने ये कहा, हमम याद है, आज 19 जुलाई है। रूहानी ने ये बात थोड़ी अटकते हुए कहा। वही विना ने कहा, ओ मेरे सपुतो, आज की ही डेट में आज से एक साल पहले फर्स्ट टाइम भाई और भाभी मिले थे, है ना भाई, हम सही कह रहे हैं ना? विवान हैरान था क्योंकि ये बात तो सच थी कि उस दिन जिस दिन रूहानी और विवान का सामना एक दूसरे से हुआ था वो दिन आज ही का डेट था, आज ही तारीख था जब विवान ने पहली बार देखते ही रूहानी को अपना दिल दे बैठा था। उन दोनों की पहली मुलाकात तो आप जानते ही है कैसे हुई थी, अगर नहीं जानते हैं तो अभी फर्स्ट चैप्टर पढ़िए। लेकिन आज तक विवान या रूहानी ने ये बात किसी को नहीं बताई थी कि वो दोनों तन्वी और विवान की एंगेजमेंट वाले दिन से भी पहले एक बार मिल चुके थे। तभी बीना फिर से बोली, भाई आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ये सोचने की हमें कैसे पता कि आप दोनों कब मिले थे, तो मैं बता दूं ये सीक्रेट है और इस सीक्रेट को छुपाने के लिए हमें रिश्वत चाहिए देंगे।
वीना ने ये मजाक से कहा था। वही वीना की ये शब्द सुनकर सभी हंस पड़े। तभी वहाँ कामया जी और आराधना जी आई। उन्हें देख विवान ने डायरेक्ट पूछ लिया, दादी ये सब क्या है? क्या क्या है? तुम्हारी रूहानी और तन्वी तरंग की एंगेजमेंट है। जब तुम दोनों की शादी की रस्में फिर से हो रही है तो पहली एंगेजमेंट भी तो होना जरूरी है ना, आराधना जी ने कहा। तो फिर काम्या जी बोली, हमम और हमें भी तो अपनी दोनों पोतियों की शादी देखेंगे। काम्या जी की बात सुन तन्वी और रूहानी दोनों काम्या जी के गले लग गई। Thank you दादी। दोनों बहुत खुश हुई थी ये जानकर कि आज उनकी एंगेजमेंट है। वही आराधना जी थोड़ा सा गुस्सा जताते हुए बोली, अरे ये तो गलत है ना, सारी तैयारियां की हमने और सारा क्रेडिट काम्या जी को। वाह वाह क्या बात है। इतना बोल आराधना जी ने अपने दोनों हाथ बांध लिए। वही रूहानी और तन्वी फिर उनके गले लगते हुए बोली, हम आपको कैसे भूल सकते हैं, आप ही तो हमारा सब कुछ हो। वही विवान और तरंग भी खुश थे। रूहानी और तन्वी की खुशी को देखकर तभी वहाँ विना सलोनी जी के साथ आई। सलोनी जी आगे बढ़कर तरंग और विवान दोनों को गले लगा ली। खुश रहो मेरे शेरों, तुम दोनों हमेशा। वही विना जिसे ऐसे खुशी माहौल में इमोशनल ड्रामा देखकर बड़ा दिमाग खराब हो रहा था, उसने फिर से अपने हाथ में माइक लेते हुए कहा, पे अटेंशन एवरीवन। विना की आवाज़ सुनकर सभी लोग बिना की तरफ पलटे तो विना ने कहा, क्या गाइस आप सब ने इस खुशी के माहौल में मातम फैला रखा है, अरे गाइस थोड़ा एंजॉय करो। फिर वो थोड़ा रखकर बोली, हम एनजीओ यह करने के लिए भी तो गेस्ट चाहिए, फ्रेंड्स चाहिए, पर यहाँ हमारे भाई साहब को किसी को अपनी बीवी को दिखाना ही नहीं है तो मेहमान आना नामुमकिन है। विना की बात पर विवान बड़ी बड़ी आंखों से विना का घूरने लगा, लेकिन विना भी आज फुल कॉन्फिडेंस से आई थी। लेकिन ये बात तो सच थी, वहाँ अभी एंगेजमेंट पार्टी है लेकिन विवान की पाबंदियों के कारण एक मेहमान नहीं था। कुछ ही देर में वहाँ रिंग आ गई। आराधना जी ने कहा, चलो अब जल्दी से पहले रूहानी और विवान एक दूसरे को रिंग पहनाइए, उसके बाद तन्वी और तरंग आप दोनों एक दूसरे को रिंग पहनाइएगा। चारों पहले स्टेज में गए। फिर जैसा आराधना जी ने अभी कहा था, पहले रूहानी और विवान को रिंग पहनाने के लिए पहले रूहानी ने अपना हाथ विवान की तरफ बढ़ा दिया। टीवी विना ने सॉन्ग प्ले किया। मुझको इतना बताए कोई कैसे तुझसे दिल ना लगाए कोई, रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की खाली तिजोरियान। काजल की स्याही से लिखी है ट्यून, जाने कितनों की लव स्टोरियान। केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगौन, दिन बीते सारा तेरी फायका में रेन सारी तेरी खैर मनौन। इस गाने की लिरिक्स बिल्कुल रूहानिक और विवान के दिल के तार से जुड़ी थी। दोनों ने एक दूसरे को रिंग पहनाया और बस एक दूसरे की आंखों में खोसे गए। अभी भी यही सॉन्ग प्ले हो रहा था। केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगौन, दिन बीते सारा तेरी फायका में रेन सारी तेरी खैर मनौन। पतझड़ के मौसम में भिरांगी चनारन जैसी, जन के सन्नेटन में टू वीना के तारों जैसी।
हम सदियों से भी लंबी ये मन की अमावसेन है और तू फुझाड़ियों वालटा हरन जैसी। चंदा भी दीवाना है तेरा जलती है तुझसे सारी छाकोरियान। तभी अब तन्वी और तरंग ने भी एक दूसरे को रिंग पहना दिया और बस एक दूसरे को देखने में इस कदर खो गए जैसे कितने सालों से उन्होंने एक दूसरे को नहीं देखा था। अभी सॉन्ग की लाइन कुछ इस तरह से थी। काजल की स्याही से लिखी है ट्यून जाने कितनों की लव स्टोरी अन। केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगौन दिन बीते सारा तेरी फायका में रेन सारी तेरी खैर मनौन। केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगौन दिन बीते सारा तेरी फायका में रेन सारी तेरी खैर मनौन। केसरिया तेरा इश्क है पिया इश्क है पिया केसरिया तेरा इश्क है पिया इश्क है पिया। पिया इश्क है पिया इश्क है पिया केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगौन। सॉन्ग अब खत्म हुआ। सभी लोग स्टेज में आए तो पहले विवान और रूहानी उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिए, फिर तन्वी और तरंग ने सबके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया। सभी लोग बहुत खुश थे। वही विना ने थोड़ी ऊंची आवाज में कहा, गाइस एक रोमांटिक डांस हो जाए। इतना बोल विना ने फिर से एक रोमांटिक सा सॉन्ग प्ले किया। हुआ है आज पहली बार जो ऐसे मुस्कुराया हूँ, तुम्हें देखा तो जाना ये कि क्यों दुनिया में आया हूँ। हुआ है आज पहली बार जो ऐसे मुस्कुराया हूँ, तुम्हें देखा तो जाना ये कि क्यों दुनिया में आया हूँ। ये जान लेकर के जा मेरी तुम्हें जीने में आया हूँ। मैं तुमसे इश्क करने की इजाज़त रब से लाया हूँ। ज़मीन से आसमान तक हम ढूंढ आए जहाँ, सारा बना पाया नहीं अब तक खुदा तुमसे कोई प्यारा। ज़मीन से आसमान तक हम ढूंढ आए जहाँ। रूहानी, विवान, तन्वी और तरंग इसी गाने में बेहद प्यारा सा कपल डांस कर रहे थे। विवान रूहानी के कान में बोला, कैसा लगा इन लेडीज का सरप्राइज बेबी डॉल? विवान की बात पर रूहानी हल्का सा मुस्कराते हुए बोली, बहुत अच्छा। सारा बना पाया नहीं अब तक खुदा तुमसे कोई प्यारा। बातों में तेरी है बदमाशियाँ सब बेवजह की हैं तारीफियाँ मैं लिख दूँ आसमान पर ये के पढ़ लेगा। जहाँ सारा हुआ ना होगा अब कोई यहाँ हम दो सा दोबारा मैं दुनिया भर की तारीफें तेरे सजदे में लाया हूँ। मैं तुमसे इश्क करने की इजाज़त रब से लाया हूँ, रब से लाया हूँ। तू है जो रूबरू मेरे बड़ा महफूज रहता हूँ, तेरे मिलने का शुक्राना खुदा से रोज करता हूँ। तू है जो रूबरू मेरे बड़ा महफूज रहता हूँ, तेरे मिलने का शुक्राना खुद से रोज करता हूँ। हमको पता है ये नादानियाँ हैं आवारा दिल की है, आवारियाँ ये दिल पागल बना बैठा इसे अब तू ही समझा दे। दिखे तुझमें मेरी दुनिया मेरी दुनिया तू बन जा रे हूँ। खुशकिस्मत जो किस्मत से तुम्हें ऐसे मैं पाया हूँ। मैं तुमसे इश्क करने की इजाज़त रब से लाया हूँ। रूहानी, विवान और तन्वी तरंग ने बेहद रोमांटिक डांस किया। अब डांस खत्म हो चुका था।